आईपियल फ्रेंचाइज दिल्ली कैपिटल्स का नाम इन दिनों लगातार भिवाद में जो है आ रहा है और इसके कारण आप लोगों को पता होगा क्योंकि पिछले कई दिनों से एक खबर है जो कि आ रही है जिसके मतावित अगर हम बात करें तो जो दिल्ली कैपिटल्स के स स्टार प्लेयर है उन्होंने एक महिला के साथ जो है बत्तमीजी की है या फिर अगर हम अंग्रेजी की सब्द के है तो एक महिला को हरास्मेंट किया है और हरास्मेंट केस जो है दिल्ली के एक प्लेयर के उपर लगा है इस तरीक ही खबरे आ रही है पूरा मामला आप लोग खबर सामने लिकल के आ रही है उसके मुताबित दिल्ली कैपिटल्स के एक स्टार प्लेयर ने एक महिला के साथ दूर बहवार किया है आप सभी को बता दू कि खबर सामने लिकल के आ रही है कि एक पार्टी के दोरान दिल्ली कैपिटल्स के एक प्लेयर ने महिला के साथ बतसल की की और अब जो है उन पर हरास्मेंट का केस भी लगा है इस तरीके की खबरे आ रहे हैं आप सभी को बता दू कि इस घटना को मध्य नजर करती हुए दिली कैप्टेल्स की जो टीम है उन्होंने अब एक नियम बना दी है जिसके अगर हम बात करें तो उसके नियम के मताबित अब जो है कोई भी पलेयर दस बज़े के बाद किसी भी पार्टी में सामिल नहीं हो सकता है और दस बज़े के बाद अगर किसी भी पलेयर को होटल से बाहर जाना है किसी से मिलने जाना है तो उनको जो है परमेशन लेनी होगी इस तरीके की खबरे सामने आ रहे है लेकिन ज अखिरकारों कौन प्लेयर है जिनोंने एक महिला के साथ दुर्वयावार किया है या फिर अगर अगर आपके है तो बत्तमीजी की है इस पर अभी तो कोई खुलासा नहीं हो पाया है नाम को जो है गोप्या रखा गया है उस प्लेयर के नाम के बारे में कोई भी जानकारी नही हीर है क्योंकि आईप्ल यसे इतने बरे टुनामेंट में सब ही खिराड़ियों को जो है अपना एक जो है डेकटरम होता है अपना एक लेविल होता आपना एक रिस्ट्ट होता है और इतने बरे लिग में आकर कि कोई प्लेयर एक महिला के साथ इस तरीके के दो बहबार करे उसको हरेश्ट करे ये बहुत बरी और संगीर मामला हो जाती है तो देखना होगा कि इसकी सचाई क्या है और ये जो खबर आ रही है उसमें कितना दम है लेकिन अगर ये खबर सही है तो जी नहीं प्लेयर ने इस तरीके की हरकते की है उनकी केडिया निश्चित रूप से बरबाद हो जाएगी इसमें कोई भी असंकार नहीं है तो देखना होगा क्याने बारे दिन में इस केस्ट पर क्या खुआसे होते हैं अभी तक की जो खबरे है वो यही है कि दिल्ली कै आपडल्स के एक सिनियर प्लेयर श्टार प्लेयर ने चौह है एक महिला के साथ बदसाल की की है हरैस्ट किया है और अब जो है हरास्मेंट की केस्ट के भी बाते हो रही है तो जैसे ही इस मामले से जुरी हुई कोई भी अपडेट आएगी तो सब पहले आपको यही पर मिले कि बनेड़ी अमारे साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे बेल आइकोन को जरूर प्रेस कर दे और इस तारीके की बहवार पर आप क्या कहना चाहते हो कमेंट करके अपनी राइज जरूर रखियेगा नुद